सोनों दोस्तों यूटी एडमिसेशन आप दादन अगरवली दमदी मों बहुत सारी वेकेंसी है यह एडबेटाइसमेंट नमबर है 1.11.2023 को रिलीज हुई है चीप एक्सिगूटी ओफिसर यह हमारी गवर्निंग बोडी इनने वेकेंसी जारी की है दोस्तों इसके बाद में यह सौटम कोंट्रेक्ट बेसिस पे हैं प्रोजेक्ट मेनेजर सिविल की एक पोस्ट है क्वालिफिकेशन यह मांगी हुई है एक्सपिरियंस में देखिए चारों मैडेटरी है चारों होना चाहिए 50 से 75,000 सेलरी रहेगी दोस्तों इसके बाद में मेनेजर लीगल एंड कोंट्रेक्ट की एक पोस्ट है क्वालिफिकेशन यह मांगी हुई है तीन होना चाहिए और एक्सपिरियंस भी इतना होना चाहिए आपके पास चारों सेलरी कॉमंसरेट विद एक्सपिरियंस के सबसे यह लोग सेलरी दोस्तों इसके बाद में सिलेक्शन मेथेड क्या रहेगा कि आपको डाउनोड करना है देखिए यह नीचे दिया फॉर्म भरके आपको वन सेट अटेस्टेट फोटो कॉपी लगानी है एक्सपिरियंस स्रेटिफिकेट की और आपको इंड वाकिन इंट्रिवू में आपको यह सब लेके आनी है नो आपको यहां पर लेकर जानी है विन्यू आफ इंट्रिवू आने आपको जगव है कलेक्टेट सेलवासा में विपोर्टिंग साड़े नोव बजे सुबह है सेवन इलेवन टूठावन टूठाव दोस्तों आपको सुबह पहले पहुचनी है यहाद एक दो घंटा पहले ताकि ज़्यादा अवेर हो सके क्या क्या डॉकुमेंट लेके जानी है टाइम ऑफ इंट्रव्यू आपको दोस्तों 11 बजे आपकी इंट्रव्यू होगी 711-2023 को दोस्तों इसके बाद में है ना दोस्तों आपको इसके बाद में आपको फोटो लगानी है नेम उप पोस्ट अप्लाइड जीस पोस्ट के अपलाइथ क्या हो वह नेम ओफ केंडडेट ब्लॉक लेटर में फादर नेम एड्रेस क्या है वह बतानी है फोन नंबर मोबाइल तो बताएगे Master status क्या हुआ आपकी यह बताएगे दोस्तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में जी स्पोस्स के लिए आप अप्लाई करें उस हिसाब से आपकी एजुकेशन बतानी है वह एक्स्पिरियंस में आपने जी स्पोस्स के रिलेटेड आपने काम किया है वह बताएग में डिबेंट होंगे तो यह लोग निकाल देंगे दोस्तो जीस देट से भर है वह और आपकी प्लेस और आपकी सिगनेशर होना जरूरी है अटेस्टेट कॉपी ऑफ रेलेमेंट सर्टिफिकेट और डोकुमेंट सुट भी अटेच अलोंग विद एप्लिकेशन फॉर्म हो करेंट से अवेर हो सके दोस्तों आपको जो भी डाउट है आप डिसक्रिप्शन में रख सकते हैं और फॉर्म भी आपको डिसक्रिप्शन में मिल जाएगी इसका इसके रिलेटर इतने भी वेकेंसि आते हो सब महीं अपडेट देता हूं कब का फिजिकल टेस्ट होगा